सो, आज हम ड्रॉ करने सीखेंगे Flying Hanuman ji. सो, क्या क्या Materials Required है सबसे पहले वो देख लेते हैं। आपको ये एक वाइट सीट लगेगी जो कि ये प्रिंटर पेपर होती है, और एक ऑरेंज सीट, देन एक मैकेनिकल पेंसिल, ये 0.5 mm वाली यूज़ कर रहा हूँ आउटलाइन ड्राइंग के लिए, और एक 4B पेंसिल शेडिंग के लिए, और डार्कर शेडिंग के लिए 8B या 10B आप यूज़ कर सकते हो। ब्लेंडिंग करने के लिए हम दो टूल यूज़ करेंगे। एक तो ये डोमिनोज़ पिज़्ज़ा की एंड से जो मिलती है हमें टिश्यू पेपर, और एक ये Urban Mac की मेरे पास ब्रशेस हैं। आप चाहो तो नॉर्मल ब्रशेस भी यूज़ कर सकते हो, ये बहुत ही स्मूथ ब्लेंडिंग करते हैं इसलिए मैंने परचेज़ किया हुआ था। और normal eraser and scale. Outline को डार्क करने के लिए मैं पेंटल की 4B lead use कर रहा हूँ। आप चाहो तो नॉर्मल 4B पेंसिल से भी आप आउटलाइन डार्क कर सकते हो। अब पेपर कटिंग के लिए मैं ये टूल यूज़ कर रहा हूँ। इन सारी मटेरियल्स की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं बनाना Flying Hanuman ji. सबसे पहले हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे हनुमान जी जो लंका जला के आते हैं उस सीन को। हनुमान जी मान लीजिए लंका को जला देते हैं और उसके बाद जो जय श्री राम की नारा करते हुए वहाँ से उड़ के आते हैं, वो सीन आज हम ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले स्टम्प ड्रॉ करते हैं, उस पर एक फ्लैग रहेगा जिस पे जय श्री राम लिखा हुआ रहेगा। मैं थोड़ा सा स्पीड में ड्रॉ कर रहा हूँ, आप यहाँ पे वीडियो पॉज कर लेना, मैं बीच बीच में रुक जाऊँगा और आप वीडियो पॉज कर लेना आप, और आप इजीली ड्रॉ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने स्टम्प ड्रॉ कर लिया है। मैंने मैकेनिकल पेंसिल यूज़ किया ड्राइंग के लिए। हनुमान जी की पैर ड्रॉ करते हैं। इसी तरह ईजिली आप आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हो। उसके बाद जो थाई वाले एरियाज़ हैं, आपको बस प्रपोर्शन पे ध्यान देना है कि थाई एरिया और कमर वाले एरिया के पास एकदम इक्वल डिस्टेंस हो। अब यहाँ पे चेस्ट वाली एरिया में आ जाते हैं, फिर चेस्ट के बाद हम नेक वाली एरिया को ड्रॉ करेंगे ईजिली। और उसके बाद आप वीडियो को पॉज कर लेना अगर आपको स्पीड लग रही है तो, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कुछ इम्प्रूवमेंट होना चाहिए वीडियो को कैसे आप प्रेजेंट कर रहे हैं हम। और उसके बाद हैंड वाली पोजीशन, जो हैंड्स है आप वो, वो फ्लैग को पकड़ेंगे जो भी हाइट पे रहेगा। अब बनाने वाले हैं फेस। फेस बहुत ही मैटर करता है क्योंकि फेस अगर आप अच्छे से बना लिए तो आपकी ड्राइंग कंप्लीट हो जाएगी। तो फेस में अच्छे से आप टाइम लेके ड्रॉ करना, आईज़, हेयर्स, नोज़ और जो मुकुट होती है, मुकुट भी बहुत ही मैटर करती है। और फिर दूसरा हाथ हम ड्रॉ करने वाले हैं। दूसरा हाथ ड्रॉ करने के लिए सिंपली जो है फर्स्ट हैंड का प्रोपोर्शन आप ले लेना, उससे जो है थोड़ी सी लंबी आप कर लेना दूसरी वाली हैंड को, और सारे फिंगर्स ड्रॉ कर लेते हैं। और ये आउटलाइन ऑलमोस्ट हमारी कंप्लीट होने वाली है। अब हनुमान जी की जो पूंछ है वो ड्रॉ कर लिए और फ्लैग ड्रॉ कर लिए। तो फ्लैग में मैंने सोचा हुआ है कि जय श्री राम लिखेंगे। तो ये रही आउटलाइन। अब थोड़ा सा शेडिंग कर लेते हैं जल्दी जल्दी। शेडिंग के लिए हम यहाँ पे 4B पेंसिल यूज़ कर रहे हैं, Pentel 4B mechanical pencil use करने वाले हैं।
जय श्री राम। स्मूथ करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा ब्रश या फिर और लार्जर एरिया को स्मूथ करने के लिए टिश्यू पेपर। तो ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट रखती है। और मैं यहाँ पे ज़्यादातर फोर बी लीड की यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि डार्कनेस अच्छी मिल जाती है उसमें। आप चाहो तो five B lead, six B lead भी यूज़ कर सकते हो और इवन एट बी। थाई वाले एरियाज़ को अच्छे से बना लेते हैं। थाई और पैर वाले एरिया में डीप टोन देंगे तो ज़्यादा अच्छा लुक आएगा। अब सारे आउटलाइन को डार्क कर लेते हैं। डार्क करने से क्या होगा कि बहुत ही अच्छा इफेक्ट आता है। अब यहाँ पे मैं थ्री बी पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ। फिर वापस से ब्रश से स्ट्रोक मार दिए ताकि वो स्मूथ हो गया और फिर से सारे आउटलाइन को डार्क कर रहा हूँ। फिर जो स्टेयर्स है, जो स्टेयर्स होते हैं स्टम्प के, उसे आउटलाइन में डार्क लाइट डार्क लाइट आप करते जाओ तो उससे क्या होगा, एक बेस वैल्यू बन जाती है, तो काफ़ी सही लगेगा देखने में। स्केल से पैरेलल कर लिए और उसके बाद जो एरियाज़ हैं उसमें यहाँ पे एट बी पेंसिल की मैं यूज़ कर रहा हूँ। इन सारे को पेंसिल को ब्लेंड करूँगा मैं टिश्यू पेपर से। ये टिश्यू पेपर से आप इजीली ब्लेंड कर सकते हो और एक फॉगी लुक दे सकते हो। तो हमारी ये आउटलाइन कंप्लीट हो गई है। आप वीडियो पॉज करके इसे बना सकते हो। पेपर कटिंग के लिए सीजर कभी भी यूज़ नहीं करनी चाहिए, उससे बहुत ही प्रॉब्लम होगी माइन्यूट कटिंग में, इसलिए मैं ये वाली टूल यूज़ कर रहा हूँ। इस टूल की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये माइन्यूट कटिंग के लिए परफेक्ट होती है। इवन आप हेयर्स के जो माइन्यूट कटिंग है आप देखना, वो भी आप इसे कट कर सकते हो। कुछ टाइम में आप इसको यूज़ करने में प्रोफेशनल हो जाओगे। बस एक दो बार आप यूज़ करोगे उसके बाद बहुत ही ईजिली आप आउटलाइन कट आउट कर सकते हो इससे। तो इस तरह करके आप कुछ कुछ एरियाज़ को हटा देना, जैसे मैं हटा रहा हूँ। इसको कट आउट करने के लिए आप बहुत ही ध्यान से कट आउट करना, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है। ये फ्लाइंग हनुमान जी को एक लुक देगा, जिससे दिखेंगे कि हनुमान जी फ्लाई कर रहे हैं। सो बेसिकली अगर आप आउटलाइन में बनाने में गड़बड़ी हुआ या काटने में गड़बड़ी हुआ तो बहुत ही प्रॉब्लम हो जाएगी और वो लुक अच्छे से आ नहीं पाएगा। तो ये देखो मैंने ऑलमोस्ट कट आउट कर लिया है और ये कंप्लीट हो गई कट आउट। फिर स्केल से कुछ कुछ साइड वाले पोर्शन हटा दिए और ये हमारी जय श्री राम हनुमान जी तैयार हो गए हैं। सो, हमारे फ्लाइंग हनुमान जी रेडी हैं और आप कमेंट सेक्शन में बताओ कैसी लगी आपको ये ट्यूटोरियल। बिना सब्सक्राइब किए चैनल से मत जाना। Thank you.